Hello guys, welcome back to the channel. और आज हम खेलने जा रहे हैं एक ब्रांड न्यू पीसी गेम जो कि होने वाली है trader life simulator. जी हाँ, मुझे पता है trader life simulator मैं टू खेल सकता था, बट जब तक हम लोग trader life simulator one complete नहीं करेंगे तो trader life simulator टू खेलने में इतना मजा नहीं आने वाला। तो अब हम लोग ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, फटाफट से करते हैं अपना game play start. Let's go guys. तो ओके, तो यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन है, सिटी एंड विलेज। तो सबसे पहले हम अपना सुपर मार्केट जो है ना सिटी में लगाएंगे एंड उसके बाद हम लोग विलेज वाला खेलने का ट्राई करेंगे। तो चलो चलते हैं सीधा सिटी में। ओके, फाइनली यहाँ पे हम लोग अपने घर में आ चुके हैं एंड अभी मेरे वॉलेट में लगभग 500 डॉलर्स हैं एंड मेरे बैंक में लगभग 100 डॉलर्स। एंड ये I think अपना घर है। सबसे पहले तो मैं अंदर जाके देखता हूँ, यहाँ पे तो लिटरली गाइस कुछ भी नहीं है। दूसरे कमरे में कोई फर्नीचर वगैरह, यहाँ पे लिटरली यार फर्नीचर्स नहीं है। एंड मुझे यार सबसे पहले तो ऐसे करना है, यहाँ से बाहर निकलना पड़ेगा। तो चलो ये डोर है, इसे खोलते। तो ओके गाइस, यहाँ पे हम लोगों ने अपना डोर तो खोल दिया। Take the car to the your shop. तो चलो यार फटाफट से चलते हैं, कार में बैठते हैं एंड सीधा निकलते हैं अपने सुपर मार्केट में। Okay, press M to open the map. Okay ठीक है, कोई टेंशन नहीं। तो फाइनली गाइस ये रहा अपना स्टोर, ये अपना घर है। यहाँ से अपने को राइट मुड़ना है एंड हम लोग डायरेक्टली जो है ना अपने स्टोर में पहुंच जाएंगे। तो सबसे पहले अपना गाड़ी किधर है? ओके गाइस ये रहा अपना गाड़ी। तो मैं जो है ना फटाफट से गाड़ी में बैठता हूँ एंड चलते हैं। तो मैं यहाँ पे अपनी गाड़ी में बैठ चुका हूँ एंड अभी अपने को निकलना है सीधा अपने सुपर मार्केट में। एंड देखते हैं यार अपने सुपर मार्केट में अभी कितना सामान है। डेफिनेटली कुछ ना कुछ सामान तो होना चाहिए। तो यहाँ पे मेरे को कुछ शॉप्स दिख रही है, देखते हैं गाइस पास जाके ये कौन सी शॉप है। मैं यहाँ पे गाड़ी की स्पीड स्लो कर दूंगा। ओके यार यहाँ पे ये फिश मार्केट है, वेजिटेबल शॉप है, बुचर शॉप है एंड इलेक्ट्रॉनिक शॉप। लगता है यहाँ से हम लोग सामान वगैरह बाय करेंगे एंड वो सारे का सारा सामान जो है ना हम लोग अपने स्टोर में सेल आउट करने वाले हैं। तो फाइनली गाइस यहाँ पे हम लोग अपने स्टोर में तो पहुंच चुके हैं, बट अपना स्टोर किधर है वो रहा मेरे को दिखने लगा है। एंड यहाँ पे बैंक भी होगा। तो हाँ गाइस स्टोर के बगल में बैंक है, मतलब समझ लीजिए जिसको भी सामान वगैरह चाहिए, अगर पैसा नहीं हुआ तो वो यहाँ से बैंक से पैसा निकाल कर इजीली अपने शॉप से जो है ना सामान वगैरह बाय कर सकता है। मैं जो है ना अपना गाड़ी करता हूँ यहाँ पे पार्क, बर्गर वाले की दुकान के सामने। तो ओके गाइज यहाँ पे हम लोग फाइनली पहुंच चुके हैं। सबसे पहले तो मेरे को क्या करना है, use the laptop to save your progress. ठीक है, तो किधर है भैया laptop? Okay smartphone, you can buy a smartphone from the smartphone shop. ठीक है, हम लोग यहां से बाय कर लेंगे, बट सबसे पहले तो मेरे को लैपटॉप चाहिए। ओ भाई laptop, I need laptop. Okay लगभग फोर फिफ्टी डॉलर्स, मेरे पास इतना पैसा तो है नहीं। तो चलो यार हम लोग सबसे पहले अपनी शॉप वगैरह खोलते हैं एंड अंदर देखते हैं अंदर क्या क्या सामान है। ओके यहाँ पे अपना वर्कर ऑलरेडी काम कर रहा है, बट अभी जो है ना अपना शॉप ओपन नहीं हुआ है। सो फाइनली गाइस अपना शॉप यहाँ पे ओपन हो चुका है। सबसे पहले तो यहाँ पे देखो, okay press Q to place a furniture. तो सबसे पहले जो है ना मेरे पास फर्नीचर होगा। ओके यहाँ पे मेरे पास रैक है, लैपटॉप है, वॉल है, डोर फ्रेम है, डोर्स है, टॉयलेट है, बेड। तो इतना सारा सामान मेरे पास ऑलरेडी है। ये जितना भी अपने पास बेड है, टॉयलेट है, डोर है, ये तो हम लोग जो है ना अपने घर में प्लेस करेंगे, बट यहाँ पे अपने को प्लेस करना है रैक। तो मैं रैक कहाँ पे प्लेस करूं? ऐसे करते गाइज यहाँ पे अपन लोग जो है ना इधर की साइड स्टार्ट करते हैं, मतलब साइड से स्टार्ट करेंगे प्लेस करना। तो let's go, यहाँ पे मैं इस फर्स्ट रैक को प्लेस करता हूँ। तो ओके गाइज यहाँ पे हम लोगों ने अपनी पहली रैक को प्लेस कर दिया है, बट मेरे को यहाँ पे प्लेस करने के लिए सामान भी चाहिए। तो भाई यहाँ पे कुछ बॉक्सेस है, तो हम लोग सारा का सारा सामान उठाते हैं and visit Jabber shop to restock. तो ओके गाइज यहाँ पे हमें जितना भी सामान अपनी शॉप में कम होगा वो सारे का सारा सामान जो है ना हम लोग जैबर शॉप से लेके आ सकते हैं। तो ठीक है, वो अभी हम लोग बाद में चलेंगे। सबसे पहले जितना भी अपने पास सामान है ना वो हम लोग यहाँ पे प्लेस करते हैं। तो इनको मैं यहाँ पे प्लेस करता हूँ। ओके यार यहाँ पे कस्टमर्स भी ऑलरेडी आने लगे हैं, बट अभी जो है ना अपने स्टोर में बिल्कुल भी सामान नहीं है। तो जितना भी मेरे पास यहाँ पे सामान है मैं सारे का सारा सामान लगा के एकदम रेडी हो जाता हूँ। ओके यार यहाँ पे ये सॉसेस वगैरह तो सारे लग चुके हैं, बट यहाँ पे और क्या चीज़ है? ये डायपर, डायपर भी गाइज यहाँ पे हम लोग प्लेस करते हैं। तो मैं फटाफट से सारे के सारे डायपर्स जो है ना यहाँ पे प्लेस करता हूँ। ओके यहाँ पे गाइज अपना एक डायपर ऑलरेडी बिक भी गया है। ओके एक तो भाई अपने सारे के सारे डायपर प्लेस कर दिए हैं। और यहाँ पे एक और बॉक्सेस है, इसमें क्या है? इसमें वॉशिंग पाउडर है, ये भी अपन लोग प्लेस कर लेते हैं। जो भी अभी प्राइमरली नीड है वो अपनी शॉप में है, मतलब अपने पास थोड़ा सा सामान आई मीन पैसा आ जाएगा। एंड उसके बाद हम लोग फटाफट से इसको प्लेस करने के बाद चलते हैं जैबर शॉप में। वहां से गाइज हम लोग काफी ज्यादा सामान लेके आएंगे जो कि अपने बजट में होगा। तो भाई धीरे धीरे करके थोड़ा सा सामान वगैरह बिकने भी लगा है। और मैंने यहाँ पे वॉशिंग पाउडर भी रख लिया है। एक बार मैं गैराज में चेकआउट करता हूँ, क्या पता थोड़ा सा सामान होगा। ओके यहाँ पे दो बॉक्स और है जेम एंड सॉफ्टनर के, तो ये भी अपन लोग यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। एंड उसके बाद चलेंगे हम लोग सीधा जैबर शॉप में। तो भाई यहाँ पे जैम्स है, तो ये भी मैं फटाफट से प्लेस करता हूँ यहाँ पे। तो फाइनली गाइज यहाँ पे हम लोगों ने जेम वगैरह भी प्लेस कर लिया। एक यहाँ पे क्या शॉर्पनर, तो ये तो अपन ने ऑलरेडी काफी ज्यादा प्लेस करके रखा हुआ है, सो इसकी अभी अपने को जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं अपना कंप्यूटर प्लेस करता हूँ एंड उसके बाद हम लोग अपना सारा का सारा काम को जो है ना वो सेव करेंगे। एंड उसके बाद चलते हैं हम लोग सीधा जैबर शॉप में। तो यहाँ पे गाइज अपनी इनकम कितना हुआ है, तो आज जो है ना लगभग हम लोगों ने थोड़े से टाइम पे 81 डॉलर्स की सेल सेल करा है। तो भाई ठीक है, तो यहाँ पे अपन लोगों ने गेम वगैरह सेव कर लिया है। तो फाइनली गाइज अभी हम लोग चलते हैं सीधा जैबर शॉप में एंड जितना भी सामान वगैरह अपने को चाहिए वो हम लोग लेके आ जाएंगे अपनी गाड़ी में रख के। तो भाई मेरे पास लगभग 500 डॉलर्स है एंड हंड्रेड डॉलर्स जो है ना अपने बैंक में। तो चलो गाइस चलते हैं, बट मैं उससे पहले जो है ना मैप में देख लेता हूँ अपने को जाना किधर है। अपने को गाइस जाना इधर है एंड हम लोग हैं कहाँ पे, यहाँ पे। तो चलो चलते हैं।
भाई मुझे रास्ता नहीं पता, डेफिनेटली मैं कहीं कंफ्यूज ना हो जाऊं। भाई कस्टमर्स इतने ज़्यादा आ रहे हैं बट लिटरली अपने पास बिल्कुल भी सामान नहीं है। मुझे एक ट्रक भी बाई करना है जिसमें हम लोग एक ही बार में काफ़ी ज़्यादा सामान लेके आए। ओके मुझे लगता है यहाँ से जाना पड़ेगा इधर, या बर्गर शॉप। यहाँ पे हम लोग बर्गर भी खा लेंगे बट अभी हंगर लेवल तो सही है अपना, इतनी ज़्यादा भूख नहीं लगी अपने को। यहाँ पे पेट्रोल पंप है एंड अपनी गाड़ी में फ्यूल भी भराना पड़ेगा बट अभी फ्यूल एकदम फुल है। मुझे लगता है अपने को यहाँ पे से जाना है आगे के साइड। ओके अपने को इधर ही चलना है। मुझे लगता है गाइज मैं रास्ता भटक चुका हूँ बट हूँ कहाँ पे मैं? ओके यहाँ पे गाइज हम लोग फर्नीचर शॉप में पहुंच गए हैं और फर्नीचर शॉप किधर है? तो लगता है अपन लोग जो है ना गलत डायरेक्शन में आ गए। हमें इधर नहीं, अपने को कहीं इधर और जाना है। तो यहाँ पे से हम लोग बैक करते हैं एंड वापस चलते हैं दोबारा। यहाँ पे तो नहीं है तो ऐसे करते हैं एक बार इधर चल के देखते हैं। ओके गाइज ये तो कार शॉप है एंड अपने को तो अभी कार का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, तो हम लोग यहाँ से करते हैं ना, यहाँ से निकलते हैं वापस। एंड लगता है मेरे को जिधर से मैं आया था उधर ही किधर है अपने को जेवर शॉप मिलेगा। मैं भी इधर चल के देखें। आ, ये तो नहीं लग रहा है अपने को। ओके गाइस फाइनली हम लोग यहाँ पे जेवर शॉप में पहुंच चुके हैं। घूमते फिरते पहुंचे बट पहुंच ही गए। तो मैं गाड़ी को फटाफट से यहाँ पे पार्किंग में लगाता हूँ एंड जितना भी अपने को सामान, जो भी अपना के लिए प्रॉफिटेबल सामान होगा वो हम लोग फटाक से बाय कर लेते हैं। तो ठीक है, some product required to be inside a fridge otherwise they will be rotted. ठीक है मैं समझ गया, अपन को मीट वगैरह बाय नहीं करनी है जो कि हम लोग ओपन में रख सकते हैं, वही सामान अभी हम लोग लेके जाने वाले हैं। तो मुझे क्या चाहिए, इनके प्राइस काफी ज्यादा हाई है, इसका गुड प्राइस है भाई बट प्रॉफिट नहीं होगा। अपने को वो सामान देखना है जिसमें अपना प्रॉफिट होगा। तो सॉफ्टनर में गाइज अभी काफी ज्यादा प्रॉफिट चल रहा है, अराउंड 52 की बाइंग है एंड सेल जो है वो लगभग सिक्सटीन डॉलर्स का है। तो मैं ये बाय करता हूं, इसको हम लोग रख देंगे यहाँ पे। तो हम लोगों ने सॉफ्टनर्स तो बाय कर लिया है एंड इसमें भी इतना प्रॉफिट नहीं है। ब्लीच में गाइज काफी ज्यादा प्रॉफिट है तो मैंने एक कुछ ब्लीच भी बाय किया। और देखते हैं गाइस इसमें किस पे अपना ज्यादा प्रॉफिट होगा, वही सामान हम लोग लेके जाने वाले हैं। भाई इसकी करंट प्राइस तो लगभग 91 डॉलर्स है, नॉर्मल सेल प्राइस 75। नो इतना प्रॉफिट नहीं है। ऑलिव्स में काफी प्रॉफिट है। Let's go, ये हम लोग लेके चलते हैं। तो जितना भी गाइज प्रॉफिटेबल सामान होगा वो मैं बाय करता हूँ एंड मिलता हूँ आपको सीधा बाद में। तो गाइज जितना भी हमारे पास पैसा था हम लोगों ने उतने सारे पैसे को जो है ना सामान वगैरह बाय कर लिया है। तो जितना भी मैंने सामान बाय करा ये यहाँ पे रखा हुआ है, बट सारा सामान प्रॉफिटेबल सामान है जिसमें हम लोग थोड़ा सा मुनाफा वगैरह कमा सकते हैं। Let's go, सारा का सारा सामान मैं बाहर रखता हूँ एंड उसको अपने गाड़ी में प्लेस करूंगा और लेके जाने का ट्राई करूंगा। देखते हैं इतना सारे बॉक्सेस अपनी गाड़ी में आ पाएगा तो ठीक है, नहीं आ पाएगा तो कुछ और तरीका देखना पड़ेगा, नहीं तो हम लोग बाद में आएंगे।
तो चलो इसको ओपन इसको ओपन करता हूं मैं एंड उसके बाद जो है ना फटाफट से अंदर रखते हैं। तो ओके गाइस, गा, बिना गाड़ी का डोर खोले हुए भी हम लोग ये प्लेस कर सकते हैं। तो भाई उससे अच्छी बड़ी बात क्या है, इस तरीके से आराम से प्लेस करो। तो ठीक है, दो बॉक्सेस आ गए एंड अभी अपन लोग तीसरा बॉक्सेस भी लेके चलते हैं। क्या इसके बगल में आ पाएगा ये box? Let's see, I will try. मुझे नहीं लगता ये यहाँ पे आ पाएगा। तो ये बॉक्स तो गाइस यहाँ पे आ गया, मतलब कुछ अलग ही तरीके से। बस ये सारे के सारे बॉक्सेस आ जाएंगे ना तो भाई प्रॉफिट हो जाएगा अपना, मतलब दोबारा आने की टेंशन नहीं होगा। तो गाइस यहाँ पे लगभग सारे के सारे बॉक्सेस आ चुके हैं, बट दो बॉक्सेस बचे हुए हैं। ये कहाँ पे आएगा? I think अपनी गाड़ी के छत के ऊपर आ जाएगा। ये अब गाइस यहाँ पे आ सकता है ये। तो ठीक है यार, मतलब अपना गाड़ी यार पूरा का पूरा ट्रक का काम कर रहा है। मतलब हम लोग अपनी गाड़ी की छत में प्लेस करके इजीली लेके चल सकते हैं इसको। तो चलो गाइस, लगभग अभी अपने पास बिल्कुल भी पैसा नहीं है एंड खाना खाने के लिए भी पैसा नहीं है, तो मुझे थोड़ा सा पैसा वगैरह कमाना है। एंड अभी चलते हैं हम लोग फटाफट से अपने स्टोर में, सारा का सारा सामान हम लोग प्लेस करेंगे एंड उसके बाद हम लोग चलेंगे सीधा अपने घर, क्योंकि यार काम के साथ आराम भी करना जरूरी है। I think अपने को इधर से इधर मुड़ना है। भाई रास्ता याद हो गया मेरे को। ला रहा हूं भाई, तेल ला रहा हूं, मैंने बाय किया है। तो ओके गाइज, यहाँ पे हम लोग फाइनली अपने शॉप में पहुंच तो गए हैं। तो मुझे ऐसा लगता है हम लोग जो है ना एकदम पीछे वाले गैराज से ही चलेंगे अपना। जितना भी अपने पास एक्स्ट्रा सामान है वो हम लोग रख देंगे अपने स्टोर में। तो चलो इनको मैं यहां पे प्लेस करता हूं। भाई बहुत ज्यादा सामान लेके आया हूं, इसमें तो अपना डेफिनेटली काफी प्रॉफिट होगा। तो ठीक है गाइस, हम लोगों ने सारे के सारे तो बॉक्सेस निकाल दिए हैं एंड फटाफट से इनको मैं यहाँ पे प्लेस करता हूँ एंड अपना गैराज का शटर ओपन करते हैं। भाई सारा का सारा सामान, ओरे सारा का सारा सामान गाइस यहाँ पे ऑलरेडी बिक चुका है। तो जितने भी यहाँ पे बॉक्सेस है सारे के सारे बॉक्सेस मैं अंदर रखता हूँ एंड उनको एक एक करके हम लोग यहाँ पे प्लेस कर लेंगे। बट उससे पहले मेरे को यहाँ पे सेल चेकआउट करना है, अपन लोगों ने आज कितने रुपए का सेल किया है।
तो लेट्स गो. लगता है मुझे डेफिनेटली एक रैक और बाई करके लाना पड़ेगा, क्योंकि अपने पास धीरे धीरे करके काफ़ी ज़्यादा सामान होगा। तो मैं ऐसे करता हूँ, देखता हूँ अभी अपन लोगों ने कितने का सेल किया है, फिर उस हिसाब से हम लोग जो है ना एक दो तीन जितना भी रैक चाहिए होगा अपने को वो लेके आ जाएंगे। भाई ये सारे का सामान मैं जो है ना ऊपर की तरफ प्लेस करूंगा, तो मुझे जो है ना ये चाहिए होगा। तो चलो इसको लेके चलते हैं एंड इसको करेंगे यहाँ पे हम लोग प्लेस। तो चलो मैं तो ऊपर चढ़ा एंड अंदर से जितना भी सामान वगैरह होगा पहले सॉफ्टनर्स प्लेस करें, पहले ये कुकिंग ऑयल ही प्लेस करते हैं। तो ओके गाइज, यहाँ पे हम लोगों ने सारा का सारा कुकिंग ऑयल प्लेस कर दिया है। यहाँ पे कुछ शुगर्स है, तो शुगर भी हम लोग जो है ना कहाँ पे प्लेस करें, ऐसे करते हैं कुकिंग ऑयल के बगल में प्लेस करते हैं। तो शुगर्स तो काफ़ी कम स्पेस बाय करे लेगा, तो ठीक है मैं फटाफट से सारा का सारा शुगर जो है ना प्लेस करता हूँ यहाँ पे। ओके गाइज, फाइनली हम लोगों ने यहाँ पे शुगर भी प्लेस कर लिया। अभी अपने को ड्राई कैट फूड है वो अपन लोग प्लेस करते हैं। भाई नीचे गिर गया, उसको मैं करता हूँ यहाँ पे प्लेस। तो ओके गाइज, यहाँ पे हम लोगों ने फाइनली कैट फूड भी प्लेस कर लिया है। थोड़ा सा स्पेस बचा हुआ है यहाँ पे, जितने भी जैम्स थे सारे का सारा बिक चुका है, बट अभी अपने पास जैम्स वगैरह नहीं है। यहाँ पे कुछ नूडल्स है, नूडल भी जो है ना मैं यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ एंड नूडल्स भी काफ़ी जल्दी सेल हो जाएंगे। तो गाइज यहाँ पे अपनी इस वाली रैक में बिल्कुल भी जगह नहीं है एंड अपना जो वर्कर है वो भी जा चुका है। तो मुझे लगता है मैं फटाफट से कुछ रैक्स वगैरह बाय करता हूँ एंड उसके बाद अपनी शॉप वगैरह को क्लोज करके हम लोग निकलेंगे यहाँ पे से घर। बट उससे पहले मैं देखता हूँ आज जो है ना अपन लोगों ने कितना सेल किया है, लगभग तीन सौ छत्तीस डॉलर्स। तो भाई इसको मैं फटाफट से क्लेम करता हूँ। भाई मुझे क्लेम किधर से करना है, उसने सारे सारे के सारे पैसे किधर रखे हुए हैं। अबे कलेक्ट के कैश कहाँ से कलेक्ट होगा। तो ओके गाइज, लगभग मैंने सारा का सारा कैश कलेक्ट कर लिया है। और अरे भाई ये सारी की सारी शॉप तो क्लोज हो गई। आ, मतलब गाइज हम लोग रैक जो है ना वो नेक्स्ट डे ही बाय कर पाएंगे। तो मुझे फटाफट से अपना शॉप वगैरह क्लोज करना पड़ेगा। लेट्स गो. तो चलते हैं, सबसे पहले तो ये गैराज का शटर बंद करता हूँ, कोई रात को चोरी वगैरह करके ना चले जाए। तो चलो गाइज फटाफट से अपन लोग चलते हैं शॉप क्लोज करके सीधा अपने घर। तो ठीक है, यहाँ पे शॉप क्लोज हो चुकी है भाई, रात काफी ज्यादा हो गया। मेरा गाड़ी किधर है? मेरा गाड़ी पीछे के साइड है, तो मुझे पीछे ही जाना पड़ेगा। तो सबसे पहले लाइट खोलो और चलते हैं। वैसे मेरा प्लान है मैं जो है ना खाना वगैरह खा के निकलूंगा। यहाँ पे बर्गर शॉप है एंड अपने पास पैसा तो काफी ज्यादा है। तो हम लोग बर्गर शॉप से खाना वगैरह खा के फिर अपने शॉप घर में निकलेंगे। एंड मेरे को घर में कुछ फर्नीचर वगैरह भी प्लेस करने हैं, क्योंकि अपन लोगों ने फर्नीचर वगैरह प्लेस बिल्कुल भी नहीं किया अपने घर में। भाई बेड भी नहीं है, सोऊँगा किधर? तो चलो फटाफट से मैं खाना वगैरह खा के आता हूँ। और चाचा थोड़ा सा बर्गर दियो जरा। I think अपना hunger level, okay guys hunger level zero. तो चलो यहाँ पे से अपन लोग निकलते हैं इधर। भाई अंधेरा काफी ज्यादा डार्क है, लिटरली मेरे को कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो फाइनली गाइज यहाँ पे हम लोग अपने घर में पहुँच गए हैं और मैं जो है ना गाड़ी को यहीं पे पार करूंगा, ठीक है। ओके सबसे पहले मेरे को अपने के लिए यहाँ पे बेड वगैरह प्लेस करना है, तो चलते हैं सीधा अपने बेडरूम में। बट पहले मैं, अरे मेरे यहाँ पे तो टॉयलेट ही नहीं है भाई, अपने को पेशाब काफ़ी जोर से आ रही है, टॉयलेट काफ़ी जोर से आ रहा है। तो मैं फटाफट से यहाँ पे टॉयलेट था वो प्लेस करता हूँ। कहाँ पे प्लेस करें? ये कोने में बढ़िया रहेगा ना, यहाँ पे सही है। तो ठीक है गाइज चलो फटाफट से करते हैं। आ, मजा आ गया, पेट हल्का हो गया। <laughs> तो चलो, तो अभी मेरे को यहाँ पे बेड वगैरह प्लेस करना है। सो बेड वगैरह मेरे को मन लग रहा है यहाँ पे प्लेस करें, एकदम इसके बगल में, एंड यहाँ पे अपने के लिए टेलीविजन प्लेस कर लेंगे। तो चलो बेड ये रहा, इसको मैं करता हूँ। अरे नहीं, अरे यार गलती से गलत प्लेस कर दिया, ऐसे इसको मूव भी नहीं कर सकता, बट कोई नहीं, इसको हम लोग बाद में सेल आउट कर लेंगे। तो अभी अपन को क्या करना है, सबसे पहले हम लोग सोते हैं। एंड फाइनली गाइज आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, see you guys in next video. I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। So bye bye guys, day two में काफी ज्यादा मजे करेंगे, काफी ज्यादा नए नए सामान वगैरह जोड़ेंगे अपनी शॉप में। तो बाय बाय।